नमस्कार मैं हूँ अंकुर सिंग अगर इस साल यानि 2018 में यूपी की कानून विवस्था को लेकर बात करें तो शायद कहना गलत नहीं है कि इस साल सिंग योगी को कानून विवस्था के मुद्धे पर कई बार सवालों के घेरे में आना पड़ा मार्च 2017 में सप्ता समहलने के बाद ही योगी सरकार ने शोहदों को पट्री पर लाने के लिए एंटी रूमियो स्क्राइड का जुनजुना बजाया तो 2018 में 26 जनवरी के मौके पर तिरंगा यात्रा के नाम पर काजगंज सुलाग उठा तिरंगा यात्रा में शामिल एक यूवक की गोली मार कर हत्या हो गई तो पूरे प्रदेश में सांप्रदाइक्ता की तपिश महसूस होने लगी सरकार जब तक काजगंज की आग को ठंडा कर पाती ही अप्रैल महिने में उन्नाव के रेपकांड में बिजेपी विधायक कुलदीप सिंग सेंगर का नाम आने से एक और फजीयत शुरू हो गई सरकार ने फजीयत से बचने के लिए मामले की जाँच सीबी आई से कराने की सिफारिश की तो सीबी आई ने 24 घंटे के अंदर ही बिजेपी विधायक कुलदीप सिंग सेंगर को धर दबोचा उन्नाओर एफकांड ने उतरपदेश सरकार की जमकर किरकरी कराई राजधानी लखनव में हजर्द गंचोराहे पर फिजेपी के फूर विधायक जिपी तिवारी के बेटे की गोली मार कर हुई हत्या और इलाबाद में वकील की दिन धाड़े गोली मार कर हुई हत्या और हिंसा ने कानून विवस्था पर सवाल खड़े कर दियो सितंबर 2018 में लखनओ के विवेग तिवारी हत्याकान ने तो उतरपदेश पुलिस के चहरे पर कालिक ही लगा दियो एक सिपाही डेपल के मैनेजर विवेग तिवारी की गोली मार कर हत्या कर दी जिसके बाद यूपी पुलिस के सिंगम अफ्तार को निस्ता नबूत कर दिया गया 2017 की तरह 2018 में भी उतरपदेश में कथिद एंकाउंटर का दौर जारी रहा जब-जब अफ्तरों की कुर्सी ही ली चाहे वो डी जी पी हो या च्पिर जिले के कफ्तार सभी ने कुर्सी बचाने के लिए एंकाउंटर का सहारा लिया 2018 में पुलिस एंकाउंटर की बात करें तो कुल मुद्भेड 3868 मारे गया प्राधी 72 खायल 496 और शहीद पुलिस कर्मी 6 वही खायल पुलिस कर्मियों की बात करें तो 365 है इतना अभी तक देखने में आया है दो साल के करीब करीब पूरे हो रहे हैं उसमें यही लगता है कि बहुत कम सफलता इनको इस कानून व्यवस्था को मेंटेन करने में मिली है पात का अजगंच की तिरंगा में हुई हिंसा की हो या फिर दो रक्षा के नाम पर बुलन सहर के स्याना हिंसा ऐसी तमाम छोटी घटनाओं ने सरकार की विफलता और सरकारी तंत्र में गफलत को भी उजागर किया है छोटी सी घटना ने कैसे बड़ा रूख लिया और जिसकी वज़ा से खुद मुख्यमंत्री पर सवाल खड़े हो गए ये सब सरकारी तंत्र में अर्निरने का नतीजा था